यह कहानी एक गाउ में रहने वाले आदित्य और उसकी पत्नी भावना किये। उनकी एक बेटी थी जिसका नाम चित्रा था। वह एक छोटे से घर में रहते थे। आदित्य एक इमानदार इंसान था। वह पानी पूरी बेचकर अपने घर को चलाता था। वह हर रोज सुबह सुबह पानी पूरी बेचने जाता था। पानी पूरी पानी पूरी स्वादिष्ट पानी पूरी एक बार खाओ बार आओ दस रुपए का एक प्लेट आईए आईए। ऐसा कहकर गुलगप्पे बेचता था। उसकी पानी पूरी स्वादिष्ट रहती थी, जिसके कारण सभी लोग उसकी पानी पूरी बहुत पसंद करते थे, एक दिन आदेत्य पानी पूरी बेचकर घर की ओर लोट रहा था, तब ही उसको रास्ते में सुटकेस पड़ा दिखाई दिया, वह सोचता है कि यह सुटकेस क अपने साथ ले लेता है, आदित की पतनी उस सुटकेस को देखकर पुछती है कि यह किसका सुटकेस है, आदित ने कहा, मुझे नहीं पता, आते आते रास्ते में मिला था, क्या है इस सुटकेस में, आदित ने कहा, नहीं, मुझे नहीं पता, मैंने देखा ही नहीं, उसकी पत्नी ने कहा, अच्छा तो रुखिये, पहले मैं देखती हूँ, आखिर इस सूटकेस में है क्या, सूटकेस खोल कर देखने पर पता चला, कि वह सूटकेस हीरे मोती से भरा पढ़ा है, तभी उसकी पत्नी ने कहा, देखा जी आपने, इसमें कितने सारे हीरे मोती पढ़े है अब हमें तोबारा मेनत करने की जरुत नहीं पड़ेगी भाव ना, ये सुटकेस हमारा नहीं है किसी ने खो दिया है, कल सुबह इसे जमीदार को दे दिंगे क्या आप सच में इसे जमीदार को लोटा दिंगे? आदित कहता है, बिलकुल नहीं, हम इस सुटकेस को हमारे पास ही रखेंगे और आपको मेनत करने की आवसकता भी नहीं पड़ेगी आदित थोड़ा सोच में पड़ जाता है अगर मैं उन हीरे और मोती को लेता हूँ, तो गलत है लेकिन मेरी पत्नी ही वो सब लेती है तो इसमें मेरी गलती नहीं होगी ना? ऐसा सोचकर अपनी पत्नी से कहता है किसी और का कमाया हुआ पैसा मुझे खर्ज करना ठीक नहीं लगता मैं अपनी पानी पूरी की दुकान ही चलाऊंगा तुमें जो पसंद तुम वही करो ऐसा कहने पर उसकी बिबी खुस हो जाती है कुछ दिन बाद उसकी पत्नी कुछ हीरे मूती को बेचकर एक घर ले लेती है और वे सब उसी घर में चल जाते है लेकिन आदित्य अपना पानी पूरी का वैपार नहीं छोड़ता एक दिन जमिदार के पास एक औरत आती है और कहती है हे प्रभू मेरे घर में किसी ने सारे हीरे मोती और गेने चुरा लिये है मुझे समझ नहीं आ रहा मैं क्या करू इसलिए मैं आपके पास आई हूँ कृपया मेरी मदद कीजिए जमिदार कहता है फिकर ना करो माता मेरे पर भरोसा करके आप चले जाओ मैं उस चौर को पकड़ कर आपको बुलाओंगा जमिदार का ऐसा कहने पर वह भरोसा करके वहां से चले जाती है लेकिन आदित्य और भाना के बारे में सारे गाओं में खुसुर-पुसुर चालू हो जाती है कि एक पानीपूरी बेचने वाला व्यक्ती इतना अमीर कैसे हो सकता है यहाँ बात जमिदार तक पहुची और सोचता है एक सादरन पानीपूरी बेचने वाला एकदम से इतना बड़ा घर कैसे खरीद चकता है फिर एक ने कहा पता नहीं प्रभू गाओं के सारे लोग भी आसर जकी थोकर इसे के बारे में बात कर रहे हैं ठीक है उन दोनों को इधर लाओ सेवक आदित्य और भाणा को उसके पास ले जाता है और जमिदार कहता है देखो आदित्य मुझे तुमारे बारे में सब पता है और तुमारे व्यपार के बारे में भी मैं तुमसे कुछ पूछने के लिए यहां बुलाया हूँ आदित्य कहता है तो पूछिये न प्रभू मुझे बस तुम इतना बताओ कि इतने कम दिनों में तुमने इतना बड़ा घर कैसे खरीद लिया, वो भी पानी पूरी बेच कर, सच सच बताना भावना सोचती है, कुछ करना होगा, वरना मेरे पती सब सच बता देंगे तबी भावना ने कहा मेरे पती का कमाया हुआ पैसा, बचा बचा कर या घर खरीद पाए है जमिदार बोलता है, देखो माता, मैं आप पर इलजाम नहीं लगा रहा हूँ दरचल मेरे पास एक औरत आय थी, इसने बताया, कि उसके यहां हीरे मोती और जेवर चोरी हो गए है और उसी समय तुमने नया और बड़ा घर लिया, मेरे हालात या पूछने पर मजबूर कर रहे है, तो आप सच-सच बताना आदित सोचता है, अगर हमें अभी भी चुप बैटा रहा, तो एक बड़ी गलती होगी, और उस औरत के दुख कारण मैं हो जाऊंगा आदित कहता है, मुझे चमा करे प्रभू, और जो भी कुछ हुआ, वो जमीदार को बताता है, और तुरंद गेनों से भरा सुटकेस ला कर देता है जमीदार कहता है, तुम्हें अपनी गलती का ऐसास हुआ, और तुमने सच बताकर गेने वापस कर दिये, इसलिए मैं तुम्हें दंडित नहीं करूँगा, लेकिन याद रकना अधित्य, गलती ना करना जितना जरूरी है, उतना ही जरूरी है गलती करने वालों को रोकना